मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय <clears throat> जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को आसानी से दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं भविष्यवाणी की पंचांग के साथ में। तो दिन है सोमवार का, तारीख है 4 दिसंबर 2023, मार्गशीर्ष कृष्ण सप्तमी पर चंद्रमा सिंह राशि और मघा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 5, शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ दिशा रहेगी उत्तर। राहु काल रहेगा सुबह साढ़े सात बजे से 9 बजे तक। रवि योग रहेगा सुबह छः बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर रात को बारह बजकर पैंतीस मिनट तक। भद्रा रहेगी सुबह छः बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर के सुबह आठ बजकर इकतालीस मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह नौ बजकर पैंतीस मिनट से लेकर के सुबह दस बजकर पैंतीस मिनट तक। विशेष क्या है, मार्गशीर्ष सप्तमी है और ऐसे में सूर्य पूजा की जाएगी और ऐसे में हमारा जो विशेष उपाय है वो भी सूर्य से ही संबंधित है। बताएंगे आपको विशेष उपाय में कैसे भगवान सूर्य की कृपा से सफलता मिलेगी, तो उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, रुके हुए काम पूरे होंगे, योजनाओं से धन लाभ होगा, सकारात्मक सोच कारगर सिद्ध होगी, सेहत में बेहतर सुधार आएगा, परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। उपाय यह करें कि सफ़ेद नीले कपड़ों का कॉम्बिनेशन पहने। शुभ अंक 5 रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। कोई खुशखबरी मिलेगी, कार्यक्षेत्र में खास फैसले लेंगे, धन लाभ होगा, निजी काम से यात्रा करेंगे, पारिवारिक तालमेल बैठेगा, कार्यक्षेत्र में मदद मिलेगी। उपाय ये करेंगे चीनी मिट्टी के बर्तनों में भोजन करें। शुभ अंक 2 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। तीसरी राशि मिथुन यानी जमुना की बात करेंगे। कार्यक्षेत्र में बड़ा लाभ होगा, व्यवसाय संबंधी काम सफल होंगे, धन लाभ के नए मार्ग खुलेंगे, छात्र मन लगाकर पढ़ाई करेंगे, मित्रों के साथ में घूमने फिरने जाएंगे। उपाय ये करेंगे सफेद फूल तिजोरी में रखें। शुभ अंक 1 रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। हर किसी पर विश्वास ना करें, कुछ करीबी नुकसान पहुंचाने का प्रयास करेंगे, दफ्तर के काम में कुछ विलंब होगा, धैर्य रखने से लाभ होगा, सेहत ठीक बनी रहेगी। उपाय ये करेगी पूजा घर में चंदन की अगरबत्ती जलाएं। शुभ अंक 7 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। मन पूजा पाठ में लगेगा, धर्मस्थल में दर्शन करने जाएंगे, मित्रों से मुलाकात होगी, समझदारी से किए गए काम सफल रहेंगे, साझेदार से अनबन होने की संभावना है। उपाय ये करेंगे बेडरूम में कर्पूर जलाकर धूप करें। शुभ अंक 6 रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गो की बात करेंगे। मित्रों के साथ में घूमने फिरने जाएंगे, जीवन साथी से कोई गिफ्ट मिलेगा, पिछले कामों की तारीफ होगी, वकीलों को सफलता मिलेगी, सुख सुविधाओं में वृद्धि के योग हैं। उपाय ये करेंगे पर्स में चावल के दाने रखें। शुभ अंक 1 रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। दफ्तर में कामकाज में बहुत ज़्यादा व्यस्त रहेंगे, निवेश से पहले अनुभवी की राय ज़रूर ले लें, बच्चों की सफलता से गर्व महसूस होगा, शाम दोस्तों के साथ में आप बिता पाएंगे। उपाय ये करेंगे किसी गरीब कन्या को सफ़ेद कपड़ा दान करें। शुभ अंक 2 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफ़ेद।
आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। <coughs> सामाजिक कामों में थोड़ा सा व्यस्त रहेंगे, परिवार के साथ में कहीं बाहर डिनर करने जा सकते हैं, रिश्तों में मिठास बनी रहेगी, कारोबारी यात्रा से लाभ होगा, खास मित्रों से संपर्क होगा। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में सफ़ेद फूल चढ़ाएं, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। आर्थिक स्थिति ठीक बनी रहेगी, रिश्तों में मजबूती आएगी, छात्र नए विषय में रुचि लेंगे, पुराने दोस्तों से संपर्क होगा, शाम का समय बच्चों के साथ में बिता पाएंगे। उपाय ये करें कि तुलसी पर जल चढ़ाएं, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। अचानक धन लाभ होगा, कानूनी मामलों में राहत मिलेगी, भविष्य से जुड़ी कोई खास आप चीज़ के बारे में फैसला लेंगे, संगीत में रुचि बढ़ेगी, मित्रों की सलाह लाभदायक रहेगी। उपाय ये करेंगे रात रानी के इत्र का प्रयोग करें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। ज़रूरतमंदों की मदद करेंगे, दाम्पत्य सुखद रहेगा, दफ्तर में नई जिम्मेदारी मिलेगी, काम में परिजन सहयोग करेंगे, करियर में आगे बढ़ने के मौके भी मिलेंगे। उपाय ये करेंगे दैनिक पूजा पाठ में सफ़ेद फूल चढ़ाएं, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी, लेन देन में सावधान रहें, प्रेम जीवन में खुशियां आएंगी, घूमने फिरने की योजना बनाएंगे, छात्र मन लगाकर पढ़ाई करेंगे और अधिक पढ़ाई करेंगे। उपाय ये करें कि किसी गरीब बच्चों को मिठाई दान करें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो आपको सफलता दिलवाएगा, हर क्षेत्र में सफलता दिलाएगा, आर्थिक सफलता भी, हर क्षेत्र में सफलता भी। देखिए मार्गशीर्ष की सप्तमी तिथि है और ऐसे में सोमवार का दिन है। सप्तमी तिथि सूर्य की तिथि कहलाती है और ये जो महीना है ये विशेष सूर्य से संबंधित बड़ा विशेष महीना है। तो ऐसे में क्या करें, सफलता के लिए सूर्यदेव का पूजन करें और पानी में थोड़ा सा लाल चंदन मिलाकर सूर्य को अर्घ दें और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम दिनकराय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको सफलता निश्चित प्राप्त होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।